Hello and welcome to e-Duniya Knowledge channel. आज हम इजराइल के जो नए प्राइम मिनिस्टर हैं उनके बारे में जानेंगे। तो जो इजराइल के नए प्राइम मिनिस्टर ने संडे को ओथ लिया है उनका नाम है NaftaliBennett और ये इजराइल के नए प्राइम मिनिस्टर होंगे। ये किस पार्टी से हैं? इनके पार्टी का नाम है यामिना पार्टी। अब ये जो पार्टी है वो अल्ट्रा नेशनलिस्ट पार्टी है, यानी कि राइट, एक्सट्रीम राइट विंग की जो पार्टी है वहाँ पे वो है। और इन्होंने जस्ट सेवन सीट, जैसे वहाँ का जो पार्लियामेंट है उस, उसमें वन ट्वेंटी सीट है और वन ट्वेंटी सीट में इन्होंने सिर्फ सेवन सीट ही जीता था और फिर भी ये प्राइम मिनिस्टर बन गए, क्योंकि इसके पहले जो प्राइम मिनिस्टर थे बेंजामिन नेतन्याहू, उनसे या जो इनके अपोनेंट में जो पार्टियां थी उनसे इन्होंने गठबंधन नहीं किया इनिशियली। और एक तरह से ये इनका जो सेवन सीट था वो या तो इनको प्राइम मिनिस्टर बना सकता था या इनको पावर में ला सकता था या इनको पावर में ला सकता था। तो ही the Naftali Bennett has acted as king maker, यानी कि ये जो सेवन सीट इन्हें मिले थे वो काफ़ी, अ, क्रूशियल रोल प्ले कर रहा था गवर्नमेंट बनाने में। और बाद में इन्होंने नेगोशिएट करके जो बाकी अपोजिशन की पार्टियां हैं उन्होंने इन्हें प्राइम मिनिस्टर बनाने का एक तरह से, अ, प्रपोजल रखा और बाद में सपोर्ट भी किया। अब इनके बारे में पढ़ लेते हैं कि व्हाट इज़ हिज आइडियोलॉजी या व्हाट ही सपोर्ट्स फॉर। तो he is oppose to Palestinian independence, वो पैलेस्टीनियन इंडिपेंडेंस को अपोज करते हैं। और उनका जैसे ये एजेंडा रहा है कि जो ज्यूइश सेटलमेंट वेस्ट बैंक और ईस्ट जेरूसलम रीजन में जो ज्यूइश सेटलमेंट का एक्सपेंशन हो रहा है उसको कंटिन्यू रखा जाए। और ये बेंजामिन नेतन्याहू भी जो थे ये भी करते थे, लेकिन क्या हुआ कि जब बीच में, अ, बराक ओबामा आए और उन्होंने बेंजामिन नेतन्याहू को प्रेशर डाला तो जो ये सेटलमेंट एक्सपेंशन का काम था इजराइल का वो थोड़ा सा स्लो हो गया था। और NaftaliBennett जो उस टाइम बेंजामिन नेतन्याहू के साथ गवर्नमेंट में थे उन्होंने क्रिटिसाइज किया था इस स्टेप को। और इ-, इसके आगे जो नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है वहाँ के इजराइल के पार्लियामेंट के बारे में कि वहाँ के पार्लियामेंट का जो नाम है वो के नेटेस, नेसेट्स है। केनेसेट्स जो है वो इजराइल का यूनिकैमरल पार्लियामेंट, यानी कि एक ही हाउस है, दो हाउस नहीं है, बाई कैमरल नहीं है। और वा-, ये यूजुअली एग्जाम में पूछा जा सकता है, जैसे कि यूएस का जो पार्लियामेंट है उसका नाम है सीनेट, उसी तरह अलग-अलग कंट्री का, जैसे जापान का आप जान सकते हैं। और ये मैच द फॉलोइंग आ सकता है। तो के नेसेट्स जो है वो इजराइल का पार्लियामेंट का नाम है और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। Thank you. If you like the video please like, subscribe and share among your friends.